अगली बात गैस फैकल्टी भरती को लेकर करना चाहेंगे बड़ा बवाल इस पर मच गया है पहले विरोजगार युवाउं की ओर से ही आवाज उठाई जा रही थी लेकिन अब तो छात्र संगठन भी सामने आ गए हैं ये हम बात SFI की कर रहे हैं SFI की ओर से यारोप कॉंग् करने की कोशिश की जा रही है जिसमें नियमित तोर से ना भरतियां करते हुए पार्ट टाइम अध्यापकों को रखने की कोशिश हो रही है ये सब ही भरतियां इसलिए हो रही है अस्थाई तोर पर ताकि बाद में पेंशन न देनी पड़े और जादा सैलरी का भुक्तान भी ना करना पड़े लेकिन चात्र संगठन इस तरह के फैसले को सुविकार नहीं करते हैं सफाइ की ओर से जल्दी आंदोलन किया जाएगा अगर हिमाचल सरकार अपने इस फैसले को वापिस नहीं लेती है अभी हाल ही में देखे जो कैबिनेट बैठक हुई थी उसमें गैस फैकल्टी भरती पर निर्ने जरूर ले लिया गया है और 26 के करीब पदों पर ये भरती होनी है क्या पुरा क्राइटेरिया रहेगा पिछले कल के बुलेटिन में हमने आपको अपडेट दी थी प्रारंभिक शिक्षा विभाग और उच शिक्षा विभाग अपने स्तर पर इसमें अध्यापकों का चैन करने वाले है इसलिए यहाँ SFI कारेकरतों की ओर से ये कहा जा रहा है कि जब अपने स्तर पर वो चैन करेंगे तो लाजमी सी बात है सिफारिशी लोगों को इसमें रखा जाएगा तो ये किस तरह की भरती हुई और अस्थाई तोर पर क्यों हो रही है और एक साल बाद फिरिया ध्यापक कहा जाएंगे इस पर भी सरकार को जवाब देना चाहिए जो यंग्स्टर्स अभी कमिशन फाइट करने की तयारी में हैं या जिनके रिजल्ट फसे हैं उन्हें इसमें प्रात्मिक्ता क्यों नहीं दी जा रही है और बैच्वाइस भरती का इंतजार कर रहे अभ्यर्चियों को इसमें स्थान क्यों नहीं दिया जा रहा है इसके बजाए सिफारिशी लोगों को रखा जाए इन सभी दूसरे युवाओं को मौका मिलना चाहिए था और अस्थाई तोर पर ना भरती होते हुए ये नियमित तोर पर होनी चाहिए थी ताकि बाद में पैंशन का लाब भी मिले और बाकी वीतिया लाब भी मिल सके लेकिन सरकार ऐसी कोई भरती करने की कोशिश में नजर नहीं आ रही है ये सफाई कारेकरतों की ओर से आरोब लगाए गए हैं और चाते संगठर ने ये भी कहा है कि कुल अभी शिक्षा विभाग में 11,000 के करीब पद खाली चल रही है लेकिन सभी पदों को अस्थाई तोर पर भरने की कोशिश सरकार कर रही है जब सरकार से इस बारे में हम सवाल करते हैं तो शिक्षा मंती रोही ठाकुर का साफ तोर से ये कहना रहता है कि बहुत सारे पद खाली है और दुर्गम क्षेतरों में जल्दी अगर इन पदों को ना भरा गया तो फिर चात्रों की पढ़ाई और जादा प्रभावित होगी इसलिए पहले अस्थाई तोर पर भरती हो रही है बाद में इन भरत्यों को रिप्लेस कर दिया